Hello friends, welcome to my channel. इस ज़माने के मॉडर्न साइंस में Genetics और रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है और इसी Genetics का स्टार्ट हुआ था Mendelian genetics से। जनरली बायोलॉजी के हर स्ट्रीम में Genetics होता ही है, लेकिन हम लोग Genetics पढ़ रहे हैं और मॉडर्न genetics के फादर यानी कि Gregor Johann Mendel के बारे में हम लोगों को पता नहीं है तो उस स्टडी का कोई वैल्यू नहीं रहता। सो इसीलिए आज की इस video में हम लोग जानने वाले हैं Gregor Johann Mendel के लाइफ हिस्ट्री के बारे में, उनके ज़िंदगी में कौन कौन से चैलेंजेस आए और ऐसा क्या हुआ कि उनके जीते जी उनका जो रिसर्च था वो लोगों में इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं हो सका। और हाँ, अगर आप भी मेरी तरह Genetics और बायोलॉजी के एक बहुत बड़े फ़ैन हो तो I promise ये वीडियो आपको बहुत पसंद आने वाला है। सो एंड तक देखिए। अगर मेरे चैनल पर नए हो तो ऐसे ही बायोलॉजी और लिविंग वर्ल्ड के फैक्ट से रिलेटेड वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। 1822 में 20 जुलाई Gregor Johann Mendel का जन्म हुआ ऑस्ट्रिया के सिलेशिया में, जो कि आज के दिन चेक रिपब्लिक के नाम पर जाना जाता है। उनका फादर का नाम था एंटोन मेंडल एंड मदर का नाम था रोजीन मेंडल और उनका दो सिस्टर भी था, एक ओल्डर और एक यंगर। उनका फैमिली फार्मिंग का काम करता था और उनका जो घर था वो फार्म के पास ही था। जब वो छोटे थे तब वो एग्रीकल्चर और मधुमक्खी फार्मिंग के बारे में स्टडी करते थे। 1840 से लेकर 1843 तक वो यूनिवर्सिटी ऑफ ओलोमॉक के फिलोसॉफिकल इंस्टीट्यूट में वो फिलोसॉफी एंड फिजिक्स में पढ़ाई करते थे। वो एक फाइनेंशियली वीक फैमिली से बिलोंग करते थे। उनका फादर एक फार्मर था, सो इसीलिए उनके ज़िंदगी में बहुत सारा उतार चढ़ाव आया, लेकिन वो वही के एक मॉनेस्ट्री यानी कि मठ में एक मॉन्क की ज़िंदगी जी रहे थे और उनका मानना था इसी के बदौलत वो ज़िंदगी में बहुत कुछ सीखे और बहुत कुछ जाने। उनका असली नाम था जोहान मेंडल, लेकिन रिलीजियस लाइफ में इंटर करने से पहले उन्होंने अपना नाम रखा Gregor Johann Mendel. इसी समय में बहुत दिनों तक वही के स्कूल में वो एक सब्सटीट्यूट टीचर के काम करते थे। उन दिनों एक सर्टिफाइड हाई स्कूल टीचर बनने के लिए एक एग्ज़ाम देना पड़ता था जिसका 3 स्टेप था। उन्होंने भी 1850 में ये एग्ज़ाम दिया, लेकिन इसके लास्ट स्टेप में जाकर यानी कि ओरल पार्ट में वो फेल हो गए। 1851 में वो वियना यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए गए और 1853 में वो फिजिक्स के टीचर के रूप में लौट आए। 1856 में उन्होंने फिर से एग्ज़ाम दिया एक सर्टिफाइड स्कूल टीचर होने के लिए, लेकिन फिर से जाकर ओरल पार्ट में वो फेल हो गए।
1868 में वो उस रिलीजियस इंस्टीट्यूट के हेड निर्वाचित हुए। इसकी वजह से उनका रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और कामकाज बहुत ही बढ़ गया और उनके साइंटिफिक रिसर्च के लिए टाइम बहुत ही कम हो गया। मेंडल से पहले जो मॉनेस्ट्री या फिर मठ का हेड था, उन्होंने ही मेंडल को परमिशन दिया था उस मठ के जो 2 हेक्टेयर एक गार्डन है उसी पे एक्सपेरिमेंट करने के लिए। इसके बाद 1856 में मेंडल ने अपना एक्सपेरिमेंट शुरू किया कॉमन जो एडिबल पी होता है यानी कि पाइसम सैटिवम प्लांट को लेकर उसी मॉनेस्ट्री या मठ के गार्डन में। मेंडल ने अपना एक्सपेरिमेंट किसी प्लांट पर नहीं बल्कि एनिमल पर स्टार्ट किया था। उन्होंने फर्स्ट चूहे पर अपना एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया और उसके बाद मधुमक्खी के ऊपर भी बहुत सारा हेरेडिटी एक्सपेरिमेंट उन्होंने किए। लेकिन एनिमल के सेक्स को लेकर एक्सपेरिमेंट करना वहाँ के मॉनेस्ट्री के बिशप को अच्छा नहीं लगता था। इसीलिए मेंडल ने एनिमल्स को छोड़कर प्लांट में अपना एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट किया। जो भी हो उनको अपना सक्सेस मिला गार्डन पी यानी कि पाइसम सैटिवम प्लांट में एक्सपेरिमेंट करते हुए। अपने ब्रीडिंग एक्सपेरिमेंट में उन्होंने गार्डन पी के 7 कैरेक्टर पेयर्स या फिर 7 ट्रेट्स को अच्छी तरीके से स्टडी किया और ये सारे कैरेक्टर्स बिल्कुल आपके सामने स्क्रीन पर ही है। Flowers and seed coat colour, seed colour, seed shape, pod colour, pod shape, stem height and flower position. Pea plant पर उन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया था 1856 में और लगभग 9 से 10 साल बाद 1865 में उनका एक्सपेरिमेंट कंप्लीट हुआ। चर्च के गार्डन में जब वो फार्मिंग कर रहे थे तो पी प्लांट्स में उनको बहुत सारा ऑब्जर्वेशन मिला कि कुछ प्लांट्स बहुत ही लंबे हैं, कुछ प्लांट्स बहुत ही छोटे हैं, कुछ में वाइट फ्लावर्स और कुछ में वायोलेट फ्लावर्स। तो ऐसा क्यों होता है, इसी के रीज़न को ढूंढने के लिए ही मेंडल पी प्लांट में एक्सपेरिमेंट शुरू किए थे। लगभग 9 से 10 साल उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट पर कड़ी मेहनत की। उनके पास एक स्टैटिस्टिकल रिकॉर्ड था कि इन टाइमों में वो कितने प्लांट्स लगाए, कितने जनरेशन्स हुए, कौन कौन से कैरेक्टर्स कितने टाइम आए, सो सब कुछ लेकर एक स्टैटिस्टिकल रिकॉर्ड था उनके पास। उन्होंने मोनोहाइब्रिड और डाई हाइब्रिड दोनों एक्सपेरिमेंट ही किया, जो कि मैं अगले वीडियोस में डिटेल में डिस्कस करूंगा। सो जो भी हो, इन सारे एक्सपेरिमेंट्स के बाद उन्होंने कुछ पोस्टुलेट्स दिए और उनका मानना था कि हर जनरेशन्स में कौन से कैरेक्टर एक्सप्रेस होगा ये निर्भर करता है फैक्टर्स के ऊपर, और ये वही फैक्टर है जिसको आज हम जीन के नाम पर जानते हैं, क्योंकि उन दिनों जीन भी डिस्कवर नहीं हुआ था, क्योंकि बायोलॉजिकल साइंस उन दिनों इतना एडवांस्ड नहीं था। मैं बात कर रहा हूँ 18th century की। सो ज़रा सोचिए, इतने पहले टाइम पर उन्होंने Genetics की शुरुआत कर दिया था विदाउट एनी माइक्रोस्कोप और सिर्फ स्टैटिस्टिकल एनालिसिस और अपने ऑब्जर्वेशन से।
सो जो भी हो, 1865 में उनका एक्सपेरिमेंट कंप्लीट हुआ, लेकिन अब एक ही काम बाकी था कि वर्ल्ड के सामने उनके एक्सपेरिमेंट को, उनके वर्क को रिप्रेजेंट करना था और अप्रूवल लाना था। बस ज़रा सोचिए कि आपने भी एक एक्सपेरिमेंट किया, उसका रिजल्ट भी अच्छा आया है, आप ये जानते हैं कि ये कुछ खास हो सकता है, लेकिन दुनिया को तो नहीं पता ना। सो लोगों के सामने उसको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा, तभी लोग उसके बारे में जानेंगे। और क्रेडिट और अप्रूवल पाने के लिए बहुत सारा प्रोसेस होता है, depends upon the field. So आपको उस प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। ठीक वैसे ही उन दिनों में भी ऐसा ही कुछ प्रोसेस हुआ करता था। एक साइंटिस्ट का सेमिनार कह सकते हैं, सभा कह सकते हैं, ऐसा होता जहाँ पर बहुत सारे दिग्गज साइंटिस्ट बैठे रहते और उनके सामने आपको अपना रिसर्च और वर्क को रिप्रेजेंट करना था, उनको समझाना था। वही आपको अप्रूवल दे सकते हैं और अगर उनको समझ नहीं आया तो वो आपके काम को रिजेक्ट भी कर सकते हैं। तो मेंडल साहब का भी एक्सपेरिमेंट हो जाने के बाद 1866 में उन्होंने अपना वर्क को रिप्रेजेंट किया ऐसे ही एक सेमिनार में। सो यहाँ पर उनका रिसर्च का जो टाइटल था वो था experiment in plant hybridisation. So उन्होंने अपना रिसर्च को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश की। 10 साल में उन्होंने अपने गार्डन में पी प्लांट में कौन कौन से चेंजेस देखे हैं, सब जो रिकॉर्ड कर रखा था सब कुछ दिखाया, सब कुछ एक्सप्लेन किया और उन्होंने कहा कि ये जो हेरेडिटी चेंजेस हो रहे हैं, कैरेक्टर्स में चेंजेस हैं, ये सब कुछ हो रहा है फैक्टर की वजह से। सो उन्होंने जो बोला वो तो बिल्कुल सही था कि हर कैरेक्टर के एक्सप्रेशन के लिए जीन्स रिस्पॉन्सिबल होता है, यानी कि उनके लैंग्वेज में फैक्टर। लेकिन उन टाइम में जब बायोलॉजिकल साइंस इतना डेवलप नहीं था, माइक्रोस्कोप उतने अच्छे नहीं थे, सो उस टाइम में किसी भी साइंटिस्ट को फैक्टर क्या चीज़ है ये बात समझ में नहीं आई। और मेंडल साहब खुद भी ये एक्सप्लेन नहीं कर सके कि फैक्टर असल में होता क्या है, क्योंकि उनको सिर्फ यही मालूम था कि ये जो हो रहा है, जो चेंजेस हो रहा है, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है फैक्टर। लेकिन फैक्टर क्या चीज़ है इसको समझाने के लिए वो खुद ही कंफ्यूज हो गए। सो उनका एक्सपेरिमेंट तो बिल्कुल ही करेक्ट था, लेकिन उन दिनों साइंटिस्ट उनके एक्सपेरिमेंट को समझ नहीं पाए, उनके बात को समझ नहीं पाए और उनका जो रिसर्च था वो रिजेक्ट हो गया। और उसके बाद उन्होंने लगभग हाल छोड़ दिया और 1884 के 6 जनवरी को मोरेविया के ब्रून में 61 एज में उनका देहांत हो गया एक क्रॉनिक नेफ्राइटिस डिजीज में। लगभग 1866 से 19th century तक उनके वर्क को उतना अटेंशन ही नहीं मिला जो कि वो डिजर्व करते थे। साइंटिस्ट कम्युनिटी ने उनके वर्क को बहुत टाइम तक इग्नोर किया। सो ऐसा क्यों हुआ कि पहले उनके वर्क को रिजेक्ट कर दिया गया और बाद में इतने दिनों तक कोई भी उनके रिसर्च पर अटेंशन ही नहीं दिया? सो इसके पीछे भी बहुत सारा रीजंस है।
लेकिन वो सारे रीजंस मैं इस video में नहीं बता सकता, तो video बहुत बड़ा बन जाएगा। सो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि इसके बारे में आपको एक अलग से video चाहिए कि नहीं चाहिए। तो जो भी है, लगभग 35 साल बाद 1900 में मेंडल के वर्क को रीडिस्कवर किया गया तीन साइंटिस्ट के द्वारा। और ये तीनों साइंटिस्ट थे Hugo de Vries, Carl Correns and Erich von Tschermak. और ये बात हमेशा ध्यान में रखना कि इन तीनों साइंटिस्ट में कोई भी कनेक्शन नहीं था, तीनों ही अलग अलग कंट्री से थे। ह्यूगो डी व्राइस थे हॉलैंड से, कार्ल कॉरेंस थे जर्मनी से और एरिक वॉन टेस्मार्क थे ऑस्ट्रिया से। और ज़रा सोचिए कि क्या कोइंसिडेंस है, इन तीनों साइंटिस्ट ने एक ही टाइम पर, एक ही प्लांट पर, एक ही टॉपिक को लेकर रिसर्च किया, लेकिन अलग अलग देश से और इंडिविजुअली एंड इंडिपेंडेंटली। तीनों साइंटिस्ट ने अपने अपने रिसर्च को कंप्लीट किया और then उसको पब्लिश किया। और इसी पब्लिकेशन के बाद साइंटिस्ट कम्युनिटी को ये बात समझ में आ गया कि इन तीनों साइंटिस्ट ने जो रिसर्च अभी किया है, जो डिस्कवर किया है इन लोगों ने, वो 35 साल पहले ही मेंडल ने डिस्कवर कर लिया था, बस उनका टर्मिनोलॉजी कुछ अलग सा था। और बस इसी इंसिडेंट के बाद इन सारे डिस्कवरी का क्रेडिट गया मेंडल साहब को। और इसी के बाद कार्ल कॉरेंस ने मेंडल के सारे पोस्टुलेट्स को लॉ में कन्वर्ट किया, जो कि आज हम पढ़ते हैं, the principle of segregation, the principle of independent assortment etcetera. So आज की इस मॉडर्न जेनेटिकल साइंस का जर्नी स्टार्ट हुआ था Gregor Johann Mendel के उसी एक्सपेरिमेंट से। सो इसीलिए उनको रिस्पेक्ट देने के लिए एक टाइटल दिया गया, the father of modern genetics. So friends, उनके ज़िंदगी से हम लोगों को एक सीख मिलती है कि ज़िंदगी में कितना ही फेलियर आए क्यों ना, हम लोगों को हार्ड वर्क करते रहना है, कभी भी गिव अप मत करना। सो एक ना एक दिन सक्सेस ज़रूर मिलेगी। इस video के लिए बस इतना ही। अगर मेरा चैनल पसंद आया है, ये video पसंद आया है, तो ऑब्वियसली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, बेल आइकन को दबा दो, video को एक लाइक कर दो और हाँ, फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करना। और हाँ, कोई भी क्वेश्चन हो, आपको समझने में कोई भी दिक्कत आई है या फिर कोई भी एडवाइस देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में लिखो, मैं उसका जवाब दूंगा। So see you in the next video, stay happy, be healthy.